हाय गाइस, मैं Tara Kushwaha tasty home cook में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो गाइस, आज हम लोग बनाएंगे suji ke golgappe. वैसे तो golgappe सभी को बहुत पसंद होते हैं, चाहे वो मैदे का हो, गेहूं के आटे का हो या फिर सूजी के, लेकिन सूजी के golgappe ज़्यादा टेस्टी लगते हैं क्योंकि वो क्रिस्पी ज़्यादा होते हैं। तो चलिए आज मैं आप लोगों को बहुत ही सिंपल तरीके से suji ke golgappe अपने घर पर कैसे बनाना है, कैसे स्टोर करना है वो बताने वाली हूँ। तो पूरा वीडियो को आप लोग ध्यान से देखिएगा। चलिए शुरू करेंगे। तो सबसे पहले आप एक बर्तन ले लीजिए। ध्यान रखिए कि बर्तन थोड़ा बड़ा लेंगे, जिसमें आप आटा गूंथते हैं ना उसको ले लीजिए। उसके बाद यहाँ पर मैंने लिया हुआ है ये ढाई सौ ग्राम सूजी। ये बारीक दाने वाली सूजी है। अगर आपके पास मोटे दाने की सूजी है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। सूजी को ग्राइंडिंग जार में डाल करके बारीक कर लीजिए, ग्राइंड करके। उसके बाद हमें यहाँ पर golgappe को फुलाने के लिए चाहिए मीठा सोडा। तो ध्यान रखिए कि मीठा सोडा हमें एक चुटकी डालना है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं मैंने लिया हुआ है, इसे एक चुटकी बोलते हैं। इस तरीके से आप भी एक चुटकी लीजिएगा। ढाई सौ ग्राम सूजी में एक चुटकी मीठा सोडा बहुत ही बढ़िया मेजरमेंट रहेगा और अच्छे से आपके जो golgappe हैं वो फूलेंगे। अच्छी तरह से पहले सभी चीज़ों को मिक्स करिए और उसके बाद सूजी को बर्तन में फैला लेंगे। फिर हम लोग यहाँ पर ऐड करेंगे रिफाइंड ऑयल। तो मैंने यहाँ पर लिया हुआ है ये पचास ग्राम रिफाइंड ऑयल। अच्छी तरह से ऑयल को गर्म कर लेंगे जब तक कि ऑयल से धुआं ना निकलने लगे। उसके बाद फिर हम ऑयल को सूजी में ऐड करेंगे। आप देख पा रहे हैं काफ़ी बबल्स उठ रहे हैं। इसी तरीके से आपको भी ऑयल को गर्म करना है कि सूजी में आप डालें तो बबल्स उठने लगे। तो यहाँ पर ऑयल काफ़ी गर्म था, इस वजह से सूजी गर्म है, तो चम्मच से अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। थोड़ी देर मिक्स करने के बाद फिर जो है ना इसे हमें हाथ से अच्छे से मिक्स करना है। हाथ से आप मिक्स करोगे तो ज़्यादा अच्छे से मिक्स होगा। तो हल्के हाथों से प्रेस करते हुए बढ़िया से मिक्स करके तैयार करिए। उसके बाद सूजी को पूरे बर्तन में फैला देंगे। फिर मैंने यहाँ पर लिया हुआ है पानी। पानी हमें यहाँ पर गर्म लेना है, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, हल्का गुनगुना पानी होना चाहिए। तो आधा पानी यूज़ किया है मैंने। अब हम सभी चीज़ों को एक बार पहले अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। एक बार में अगर आप पानी डाल देंगे ना तो फिर जो है यहाँ पर हमें मिक्स करने में दिक्कत होगी और हो सकता है कि पानी ज़्यादा हो जाए, इसीलिए पानी का यूज़ थोड़ा थोड़ा सा करेंगे और मिक्स करेंगे। तो हमें गोलगप्पा बनाने के लिए सूजी का डो तैयार करना है। यहाँ पर हमें एकदम नॉर्मल डो तैयार करना है। रोटी वगैरह के लिए जब हम डो तैयार करते हैं ना तो थोड़ा सा हार्ड होता है, लेकिन यहाँ पर हमें एकदम सॉफ्ट डो चाहिए। तो अच्छी तरह से पानी का यूज़ करते हुए डो तैयार करेंगे। इस डो को तैयार करने में आपको पाँच से आठ मिनट का टाइम लगेगा। अच्छी तरह से मसल मसल करके चिकना कर लेंगे। जब ये चिकना हो जाएगा ना तो आप चाहें तो ऐसे लोई बना करके चेक कर सकते हैं। ये देखिए बिल्कुल भी दरारें नहीं आ रहे हैं, बढ़िया से चिकना हो चुका है डो। तो इसे जो है अब हमें रख देना है दस मिनट सेट होने के लिए। तो ढक करके रख दीजिए ताकि ये ऊपर से ड्राई ना हो। आप चाहें तो गीले कपड़े से भी ढक सकते हैं या फिर कोई बर्तन ऊपर रख दीजिए।
दस मिनट के बाद जो है ना आप देखोगे कि आपका डो अच्छी तरह से फूल चुका है। तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले थोड़ा सा डो तोड़ लेते हैं और जो बाकी डो है ना इसे ढक करके रखेंगे, क्योंकि ये सूजी है बहुत जल्दी ड्राई होने लगती है। चलिए अब मैं आपको गोलगप्पा बनाने का तरीका बताऊंगी। तो डो को हम सबसे पहले किचन टेबल पे लंबा करेंगे और छोटे-छोटे भाग में डिवाइड कर लेंगे, कुछ इस तरीके से आप देख पा रहे हैं। उसके बाद हमें यहाँ पर एक टुकड़े को लेना है, गोल करके और लोई बना लेना है, कुछ इस तरीके से। ये देखिए हल्का सा चपटा हो गया है। अब इसे बेलेंगे। तो बेलने के लिए एक बेलन ले लीजिए और हल्के हाथों से प्रेस करिए, कुछ इस तरीके से ये लंबी लंबी हमारी सूजी के गोलगप्पे रेडी हो गया है बेल करके। आप चाहें तो गोल भी बना सकते हैं, पर सूजी के जो गोलगप्पे होते हैं ना वो लंबे शेप में ज़्यादा अच्छे लगते हैं। तो इसी तरीके से हमें जो है सारे गोलगप्पे को बेलना है। ध्यान रखिए कि बेल करके हमें रखना नहीं है, ऑयल गर्म होने के लिए रखिए और बेल करके तुरंत जो है ऑयल में डालते जाएंगे। जैसे कि देखिए यहाँ पर मैं ये फ्राई कर रही हूँ, बेलती जा रही हूँ और ऑयल में डालते जा रहे हैं। एक तरफ से हमें जो है ना ऑयल में कलछी से थोड़ा सा प्रेस भी करना है ताकि ऑयल के छींटे हमारे गोलगप्पे पे आए, जिससे कि गोलगप्पा हमारा फूलेगा। तो यहाँ पर इस तरीके से करना जो है ना बहुत ज़रूरी हो जाता है, नहीं तो आपके गोलगप्पे फूलेंगे नहीं। तो ये देखिए सारे गोलगप्पे हमारे यहाँ पर फूल चुके हैं और गैस का फ्लेम मैंने यहाँ पर मीडियम रखा हुआ है। अच्छी तरह से आपका ऑयल गर्म होना चाहिए गोलगप्पे को फ्राई करने के लिए। थोड़ी देर के बाद आप देख पा रहे हैं बहुत ही प्यारा सा कलर आ गया है, गोलगप्पा हमारा यहाँ पर फ्राई हो चुका है। तो इसे अब हम लोग जो है ऑयल से बाहर निकाल करके रख देते हैं। इसी तरीके से बाकी जो गोलगप्पे बचे हैं उनको भी बेल करके फ्राई कर लेंगे। उसके बाद हमें जो है गोलगप्पे को एक एयर कंटेनर में रखना है ताकि इसमें हवा ना लगे। हवा लगता है ना तो फिर ये सॉफ्ट हो जाती है। उम्मीद है आज की रेसिपी आप लोगों को पसंद ज़रूर आई होगी, यूज़फुल लगी होगी। आप अपने घर पर बना करके ट्राई ज़रूर करिएगा। उसके बाद मुझे comment करके comment बॉक्स में बताइएगा।